गुद मॉर्निंग संदीब जी, गुद मॉर्निंग सेर, कैसे हैं आप, ठीक हो सेर, आज हम ऐसे इंसान के बारे हैं बात करने वाले हैं, जिनको शायद आप सबसे उपर रखते हैं, जो की हैं, श्री मती शारदा सिनहा जी, सब लोग जानते हैं कि वो कित्ती बड़ी हस्ती है आपको प्रेड़ना कहां से मिली कि आप किसी के इतने क्या कहूं, मैं भक्ती? जी, कहा जाए, सन 1994 की बात है, जब उनके एक लोग गीत की एलबम आई थे, उनके प्रेटिया, तो मैंने उसमें सुना, उसमें माटी के जो संस्कृती होती है, जो हमारे घर आंगन से जो गीत निकलती है, उसमें वो गीत थे, उनी को सुन के मैं बहुत उनका फैन हो गया, और उनके गीत के मैं दिवाना हो गया, और उनका फैन हो गया, बहुत अच्छी बात है, गाने तो हम सब सुनते हैं, लेकिन जो, क्या बोलू, मैं, जो भक्ति आप में है, जिसको आप चाहते हैं, उसको लेके वो सच में बहुत बड़ी बात है, तो हम सब जितने भी शोता जो आपको देख रहे हैं, सुन रहे हैं, हम सब चाहते हैं कि आप शार्दासिन जी के द्वारा गाया हुआ, एक दो गाना गाय हमारे लिए, ताकि उनकी जो भव्विता है, वो सब को पता चल सके, प्लीज, बिल्कुल, जी, बिल्कुल, कहा जाता है कि अगर विद्यापती की रचनाये जो हैं, उसमें सबसे ज्यादा अधिक और सम्मान मिला है, उसमें शार्दासिन जी का नाम है, और उनीक के एक दो गित मैं आप सबों को सुनाऊंगा, जरूर, अच्छा लगे तो आप अपना हमें जरूर प्यार दीजिएगा, बिल्कुल, आपके साथ हमारा प सहज सुमती वर्दिया हे गोसावनी, अनुगती गती तुँआ पाया, जै जै भैरवी असुरे भयावनी बहुत ही जादा अच्छा, यह मैं सिर्फ आपको बोलने के लिए नहीं बोल रहा हूं, सच में बहुत अच्छा लगा, जो सुन रहे होंगे वो भी अपने लाइक्स और कमेंट्स से आपको बता देंगे, कि बहुत जादा अच्छा लगा है, और कोई नगमा, और उनके गजल क्या कुछ ऐसा है जो शार्दा सिना जी, बहुत कम लोग जानते हैं कि उन्होंने गजल भी गाया है, तो प्लीज, कुछ लाइन्स किसी की आद को हम सीने से लगाए हुए किसी की आद को हम सीने से लगाए हुए गमों की धूप में जलते हैं मुझ चुपाए हुए किसी की आद को हम सीने से लगाए हुए वा, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा Thank you so much हम सब की तरफ से और उमीद करते हैं कि आगे भी आप अपने short videos हमारे साथ बनाएंगे ताकि जो आम public है, जो लोग है वो आपके सुर का आनन ले सके Thank you तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ बहुत जल्द संदीप किरी जी से चलिए Thank you everyone, thank you